नमसर्वेभ्या हा व्योमा समस्कुत बाठशालाया हा लगुसिद्धान्तकोमुदी द्वितिय भागे अध्य द्वादश अध्यायस्य नवमह पाठा हा कारकाणाम अभिधानस्य उशय अधियानाह वयम तत्रईव काम्ष्चन अम्षान ज्यात्वा कानिचन वाक्यानी पश्यामह तत्रविभक्ति निर्नयह कथं भवती इत्यादी पश्यामह ये नाक्षर समामनायम अधि गम्य महेश्वरा तकृत्स्नम् व्याकरनं प्रोक्तंत अस्मय पाणिन ये नमह वाक्यकारं भररुचिं भाष्यकारं पतंजलिं पाणि निम्सूत्रकारंच प्रनतोस्मि मुनित्रयं नत्वा सरस्वतीन देवीं शुद्धां गुण्यांकरो अस्माभिही अस्मिन सप्ता है कारकाणाम अभिधानस्य वुषये चिंत्यमा नमस्ति भाषायाम कारकाणाम अभिव्यक्तिही कईहि भवती इति प्रश्नहा विभक्त्या भवती इति वयं जानीमह एवा यथा कर्त्रकरणयोहों तृतिया, कर्मणी द्वितिया, संप्रदाने चतुर्थी, अपादाने पंचमी, अधिकरणे सप्तमी येताहा कारकाणाम विशिष्टाहा विभक्तयाह भवन्ति किन्तु विभक्तिया सहा तिंग प्रत्ययेही कृत्प्रत्ययेश्चापी कारकाणाम अभिधानम भवती तदेव कर्तरी लकारह, कर्मणी लकारह, भावे लकारह इति उच्चेते लकारह तिंग इति उभयम अस्मिन प्रसंगे समानार्थकम धातो हो लकारह विधीयते लकारस्यस्थाने तिंग प्रत्ययेहा आदेशह भवती इत्यतः लकारह तिंग इति अत्र अस्मिन प्रसंगे इतु समानार्थकत्वेनो पयुज्यते कर्तरी कर्मणी भावे त्यत्र प्रत्ययह कर्तारं बोधयती कर्म बोधयती अथवा भावं भावो नाम धात्वर्थाह अथवा क्रिया एवमेव क्रित्प्रत्ययेशु कर्तरी क्रित्प्रत्ययह कर्मणी क्रित्प्रत्ययह भावे क्रित्प्रत्ययह तेन सह करणे संप्रदाने अधिकरणे इत्येवम भिन्नेशु अर्थेशु क्रित्प्रत्ययह अभी विधी यंते आदव यदा अस्माभिही वाक्यस्य रचना क्रियते आदव धातुभ्यह प्रत्ययस्य चयनं क्रियते ततह तदाधारेन प्रातिपरिकेभ्यह विभक्ति विधानं क्रियते इति क्रमह कि मर्थम इति प्रश्नहा भवत्येव किमार्थम आदव एव विभक्तिहीन करणिया इति चेत तत्र अनभिहिते इति सूत्रमस्ति द्वितीयाध्याये तृतीय पादस्य प्रथमं इडं सूत्रं अनभिहिते अयम विभक्ति पादह विभक्ति विधायकानी सर्वानि सूत्रानी अष्टाध्यायाम द्वितीयाध्यायस्य तृतीय पादे एव पाणिनिना निभध्धानी संति तत्र अप्रथमं सूत्रमस्ति अनभिहिते इति इति इदम अधिकार सूत्रं संपूर्णं पादं व्याप कहां अर्थाह अस्मिन अधिकारे विशिष्टेश अर्थेश विभक्ति विधानम क्रियते किन्तु ताह विभक्तयह तदाएव भवंती यदा तदर्थाह अन्येन केनापी अनभिहिताह अनभिहिताह न अभिहिताह अनभिहिताह अभिधानम इत्युक्ते उक्तिही इत्यर्थाह अनभिहिते इत्युक्ते अनुक्ते अनभिहिते कर्मनि द्वितिया अस्य पादस्य द्वितियम सूत्र मस्ति कर्मनि द्वितिया तेन सूत्रेन की मुच्यते यत्र यत्र कर्मकारक मस तत्र द्वितिया इति न अनभीहिते कर्मणी द्वितिया इत्युकते कर्मरूपह अर्थह यदा अन्येन केनापी नोक्तह अन्येन केनापी इत्युकते तस्मिन वाक्ये अन्येन शब्देन अत्र शब्दह कस्चित प्रत्ययह यथा यदा नेम कर्मार्थेक्त प्रत्ययह स्य कर्मनिलकारहस्यात अन्यहा कोपी शब्दविशेशह यदा कर्मरूपम अर्थम न बोधयती तदा एव द्वितिया विभक्तिही भवती इती सूत्रा अर्थाहा सर्वत्रापी अनभिहिते इती अनुवर्तते इत्यतहा ये ये अर्थाहा निर्दिष्टाहा तेशु अर्थे आनभिहितेशु सा विभक्तिहि भवती। तदा किम चिंतनियं। विभक्ति विधानात पूर्वं अन्येनकेनचिर अभिधानम अस्तिवा। इति चिंतनियं। अतयेव वाक्ये अन्ये अम्षाह विशिष्य धातुभ्याह विधीय मानाह प्रत्ययाह आदव निष्ची अन्ते तदनुगुणं तत्र यत कारकं न अभिहितं तद बोधनार्थं तत्त द्वाचकपदात सा विभक्तिहि क्रियते। इति क्रमह। अतयेव अन्यदपि वाक्यम बहुधा व्याकरण शास्त्रे प्रयुज्यते अभिहिते प्रत्तमह। अनभिहिते इति सूत्रम अधिकार सूत्रम अभिहिते तु यस्य कस्यापि अथव यस्याह कस्यापि विभक्तेहे अर्थः नामकर्मवा करणमवा करतावा यदा अन्य रद्वा अन्ह श सेंगेन अभिहटफ तदा तद्वाजकात् पधाँत प्रथमा विभक्ति भवती. अयम, सामान् targeting यम्यां एकोप अर्थः वाक्ये शब्दांथरेन येधि अभिहितः तदा तद्वाजकात् पधाँत प्रथमा एव भवति. तस्याह कह अर्थः प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमान वचनमात्रे प्रथमा इरम सूत्रम वयम किंची दग्रे विस्तरेण पठिश्या महा प्रातिपदिकार्थे प्रथमा अविभक्ति ही भवती इती सामान्यार्थ अनभिहिते अन्याहा विभक्त यह भवंती अभिहिते तु प्रथमा वि करणम अभिहितंचेत करणपदात प्रथमा, इत्येवं सरवत्रापी तस्मिन अर्थे अभिहिते प्राथिपरिकार्थमात्रे प्रथमा, everything will default to प्रथमा, if something else has already expressed that कारका, तत्र तिंग प्रत्ययेहि कारकाणाम अभिधानम द्रुष्टमस्मा भिहि, कर्तुहु कर्मनहवा भवती, तिंग प्रत्ययाहा कर्तरि भवंती अथवा कर्मनी, अन्यानी कारकाणी तिंग प्रत्ययेहि नोच्यंते, कारकद्वयमेव उच्यते, कर्तावा कर्मवा, लख कर्मनी चा भावे चा अकर्मकेभ्या इती सूत्र मस्ती लकाराह सकर्मकेभ्या धातु भ्या कर्तरी कर्मनी चा भवन्ती लकाराह अकर्मकेभ्या धातु भ्या कर्तरी भावे चा भवन्ती इती सूत्रस्य अर्थाह तत्रद्वेधा विभागह करणी यह लह कर्मणी च भावे च अकर्मकेभ्यह पूर्वतन सूत्रात कर्तरी इती अनुवर्तते कर्म अस्ति चेत कर्तरी अथवा कर्मणी तत्तु विवक्षानु गुणम कर्तरी अपी वक्तुम शक्यते कर्मणी अप कर्म अस्तिचेत भावे न भवती सकर्मकेभ्या कर्तरी कर्मनीच अकर्मकेभ्या कर्तरी भावेच इती व्यवस्था एवंच कर्त्रकारकं कर्मकारकं इती कारकद्वयमेव तिंग प्रत्य येन बोध्धुम शक्यते अन्यानिकारकाणी तिंग प्रत्य यही न बुध्यनते अत्र भावह इत्युक्ते धात्वर्थः अथवा क्रिया उभयम नास्तिचेट केवलं क्रिया एव बोध्यते इत्यर्थः कृत्प्रत्ययानाम वुशय यदा चिंतयाम हो, कृत्प्रत्ययाईही कारकाणाम अभिधानाम इती, तत्र सर्वेशाम कारकाणाम अभिधानाम कृत्प्रत्ययाईही शक्यते, करणे, अधिकरणे, इत्येवं भिन्नेशु कारकार्थेशु कृत्प्रत्ययाह विहितास्वंत किन्तु तद्विशय वयं अग्रिम पाठे पश्यामह अन्येशु कारका अर्थेशु प्रयोगं अधुना एतेशु अर्थेशु तिंग प्रत्ययेही कर्त्र कर्म भावाह अभिधी यंते तत्र कर्त्र अर्थकेशु कृत प्रत्ययेशु एते प्रमुखाह संती क्तवतु प्रत्य यहास्ति गतवत क्रीतवत्थ सितवत इती कर्तरर्थ कहा। क्तप्रत्य यहा कर्तरर्थे सर्वेभ्याः धातु भ्याः नभवती। गत्यर्थ के भ्यहा, अकर्म के भ्यहा, अन्य भ्यहा के भ्यष्चित विशिष्टधातु भ्यहा, क्तप्रत्य यहा कर्तरर्थे भवती। गत शयित स्नात इत्यादी, शत्र शानच्च, एतव प्रत्ययव कर्त्रर्थकव एव, गच्चत क्रीडत, गच्चन इत्युक्ते यह गमनक्रियाम करोती सहयव उच्यते, एवं कुर्वान यह कार्यम करोती सयव उच्यते, नुमुल् त्रिच्च, एतव प्रत्ययव अपी कर् पाचक इत्युक्ते पाक कर्ता, वक्त्र इत्युक्ते वचन कर्ता, एवं एते अत्यन्तम प्रसिद्धाह कृत्प्रत्ययाह कर्त्रर्थकाह भवंती, एते इही कर्ता अभिधीयते अन्ये केचन कृत्र प्रत्ययाह संती, भाव कर्मार्थकाह भाव कर्मार्थकाह इत्युक्ते किम, कर्म अस्तिचेत ते प्रत्ययाह कर्म बोधयन्ती, कर्म नास्तिचेत भावं अथवा क्रियाम बोधयन्ती भाव कर्मनों हो इत्युच्यते क्तप्रत्य यह बहु मुख्या हा सर्वेभ्या धातुभ्या हा भाव कर्मनों हो क्तप्रत्य यह भवती पठीत वंदित लिखीत स्नात गत इती सर्वत्रापी कर्म अस्तिचेत क्तप्रत्य यहना कर्म एव बोध्यते कर्म नास्तिचेत तत्र एवं एव तव्य अनियर य एते त्रयाह प्रत्ययाह अपी भाव कर्मार्थकाह एव तैही कर्मनाह क्रियायाह वा बोधाह क्रियते एत द्विहाय क्येवला भावर्थकाह क्रित प्रत्ययाह संति कर्मा भवतुवा नवा एतैही भावा क्रियाएव बोध्यते क्त्वा ल्यप तुमुन प्रसिद्धानी कृदंत अव्य यानी अत्र क्त्वा गत्वा इत्युक्ते गमनक्रिया पूर्वकाली की गमनक्रिया it just means there are two actions and this action is the first of the pair it does not indicate either the karta or karma even if it is there karma अस्तिचेद अपी क्त्वा ल्यप तुमुन येतै ही प्रत्य येही कदा अपी कर्मनह अभिधानमन भवती कर्तुहु अपिन भवती केवला भावार्थकाह येते प्रत्य याह भेदह अवगंतव्यह भाव कर्मार्थकाह इत्युक्ते कर्म अस्तिचेद कर्मनह अभिधानम भवती कर्मनास्तिचेद भावस्य केवल भावार्थकानां वुषयेतु भावस्य एव अभिधानं भवती। इदम बहु मुख्यम एतदाधारेण एव अस्माभिही वाक्ये विभक्ति निर्ण यहां करतुम शक्यते। अधुना केशुचिद्वाकेशु वयम विभक्ति ही किमर्थमस्ती कथमस्ती इति अवलो कयाम Common, अगरिम पाथे अन्येशु कारकेशु अथवा अन्येशाम कारकानाम भिधानं कृत प्रत्येही कथमभवती इति पश्याम harsh एतानी माक्यानी पूर्वमपी अस्माभिही द्रिष्टानी आदो किम कृतम अस्माभिही क्रियाधारेन कारक निर्णयाह क्रिताह अहम लोकयानेन ग्रामंग अच्छामी एत्ति अस्ति अत्र गमनक्रिया एका एव क्रिया अस्ति तत्र गमनक्रियायाह कर्ता अस्मी अहम कर्म अष्थि ग्रामः, करणंँ अष्थि लोकयानं एवां त्रीणी कारकानी अत्रसंथी इदानी विभक्ति विष्ए यदा चिंतयामः आदव गमनक्रिया तत्र तिंगन्तमस्थि गच्छामी तेना क्रिय बोध्यते कर्ता अपि बोध्यते अतहा अभिहिते कर्तरी कर्ता तिंगंते न तिंग प्रत्यये न अभिहिता इत्यता हा अभिहिते कर्तरी प्रथमा विभक्ति ही अहम इति प्रथमा विभक्ति ही कि मर्थम प्रथमा कर्ता एव अहम इति कर्ता किन्तु प्रथमा विभक्ति ही प्राति पदिकार्थे कि मर्थम कर्ता तिंगा अभिहिता हा इदानीम ग्राम हा इती कर्म अस्ति अनभिहिते कर्मनी कर्मा के नापिना अभिहितम अता हा अनभिहिते कर्मनी द्वितिया विभक्ति ही लोकया अनम करणम अस्ति अनभिहिते करणे तृतिया विभक्ति ही कर्मनहा द्वितिया द्रिश्यते करणस्य तृतिया कर्तरी तृतिया तु नभवती किमर्थम कर्तुहु तिंगा अभिहितत्वात। मया लोकयानेन ग्रामह गम्यते इति वाक्येतु गमनक्रिया अस्ति कारकाणी समाना निसंति गम्यते इति कर्मणी तिंगंतमस्ति अतह अनभिहिते कर्तरी तृतिया भवती अभिहिते कर्मणी प्रथमा मया ग्रामहा लोकयाने तु अनभीते करने तृतिया भवती मया ग्राम अहा लोकयाने न गम्यते अहम ग्रामम गत्वा जम्बू फलानी खादामे खादनक्रिया एका गमनक्रिया अपरा अस्ति आदव खादनक्रिया अहम कर्ता जम्बू फलानी कर्म खादामी इती कर्तरी तिंगन्तमस्ति अभिहिते कर्तरी प्रथमा भवति अहम इती अनभिहिते कर्मणी द्वितिया भवति जंबु फलानी इत्यत्र द्वितिया विभक्ति द्वितिया क्रिया अस्ती गमनक्रिया तत्रापी कर्ता अहम कर्म ग्रामः इम क्रिया बोध्यते गत्वा इती क्त्वा प्रत्ययांते ना क्त्वा इती भावार्थक क्रित प्रत्यया चापटिका स्मर्तव्या कर्तरर्थका हके भाव कर्मार्थका हके केवला भावार्थका हके अत्र भावे क्रिदंतम अस्ती भावार्थक क्रिया एव अत्र बोध्यते अतहा कर्ता अपी अनभिहितम कर्म अपी अनभिहितम karta asti, saha shared karta, like we have a shared transport, it is a shared karta, tatra sutram asti, samana kartrkayoho poorvakaale kthva bhavati, kthva pratyaya yada bhavati, tatra sarvatra api samana kartrkatvam, tingantasya yaha karta, sayevakarta kthvaantasya api bhavati, samana kartrkayoho poorvakaale ityanena, tad eva sutram tva pratyavidhayakam, ataha ubhayoho karta samanaha, ting pratyayena yada kartuhu abhidhanam kriyate, ubhayam samanam ityataha kartuhu abhidhanam jatam, ataha atrapi abhihite kartari prathama, ataya eva ekameva padamasti, samana kartuho karta kartuhu abhidhanam tinga kriyate, kintu bhinnam karma asti, gamana kriyaya ha karma bhinnam, khadana kriyaya ha karma bhinnam, इदानीम, gamana kriyaya ha karma gramaha, anabhihite karma ni dvithiya vibhakti bhavati, ataya eva gramad api dvithiya, jambu phalibhya ha api dvithiya bhavati, उbhayatra kartuhu abhihita tvaat, kartra padat, prathama prati padikarthe bhavati, इदानीम, अपरम वाक्यम पश्या मह, maya ga te grame nivasanthaha balaha, jambu phalani prathidinam khadanti, अत्रापi prathamakriya khadana kriya, khadana kriyaya ha kartaraha, nivasanthaha balaha, चर्वदा स्मर्तव्यम, वाक्ये यानि यानि पदानी, समानं padार्थं bodhayanti, समानाधि करनानी, विशेषणं विशेष्यम इति यदुच्यते, यलिंगं यद्वचनं याच विभक्तिही विशेष्यस्या, तल्लिंगं तद्वचनं साच विभक्तिही विशेषणस्या पी इत्यत्र, उभव्याव अपिपदाभव्याव समानः पदार्था बोध्यते इत्यतः समानम वीभक्ति विधानम भवति आतत कर्त्र वाचकानि यानी यानी पदानी संती वाक्ये सर्वेभ्याव समान वीभक्तिही फ भवति इदानीम निवसंतह वालाह, boys who are living, ते येव अत्रकर्तारह, जंबू फलानि कर्म, प्रति दिनम इती अधिकरणमस्ति खादनक्रियायाह, कालह अधिकरणम् भवती इती न्यातवंतह, इदानीम खादंती इती कर्तरी तिंगंतमस्ति, किला, कर्तरी तिंग प्रत्ययाहस्ति, अभिहिते कर्तरी प्रतमा भवती, निवसंतह बालाह इत्यत्र, अभिहिते कर्तरी प्रतमा, अनभिहिते कर्मनी ध्वितिया भवती, जंबू फलानी इत्यत्र, अधिकरणे अनभिहिते सप्तमी विभक्ति ही भवती, प्रती दिन इती समस्त पदमस्ति, तस्मात अनभिहित अधिकरणे सप्तमी विभक्ति प्रत्ययाह भवति, किन्तु इदम अव्ययमस्थि, अव्ययी भावस्ट इति सूत्रे न, अव्ययी भावसमासह अव्ययसम्याम प्राप्नोति, अतह अव्ययत्वात, अव्ययादाप्सुपह इत्यनेन प्रत्ययस्य लुक भवति, अथवा अत प्रत्य यस्य लोपह नभवती तत्स्थाने अमादेश भवती सर्वेभ्याहा प्रत्य यत्भ्याहा इत्य तत्र सब्तम वस्थु तहा अस्ति इदानिमदविटिया क्रिया गमन क्रियास्ति गते घ्रांमे इत्यत्र गमनक्रियायाम अहम कर्ता, ग्रामह कर्म, अत्र गतह ग्रामह इत्यत्र कर्मनिक तप्रत्ययह अस्ति, अयम तप्रत्ययह कर्मनिक तप्रत्ययह अस्ति, कर्मनिक तप्रत्ययह अस्ति, कर्मनिक तप्रत्ययह अस्ति, अनभिहिते कर्तरी तृतिया विभक्ति भवति, मया गताह इति अनभिहिते कर्तरी तृतिया भवति ग्रामह अत्र अभिहिताह अस्ति कर्मनी कृदंताह इत्यताह ग्रामह कर्म अभिहिता मस्ति GEORGE रमन क्रियायाह कर्म, तत्रगत इति क्तपरत्यएन, अभीहितमस्ति, तृतियाक्रिया अस्ति निवासक्रिया, निवसंतह इति, तत्रकर्थारह संति बालाह, कर्मनास्ति, अधिकरणम अस्ति ग्रामः, गताह ग्रामः, the village to which I went, अताह गता ग्रामः इती पदद्वयेन अधिकरणम बोध्यते निवासक्रियायाह अधिकरणम अत्र निवसत्त इती शत्र प्रत्ययांतह शब्दह, कर्तरी कृदंतह, अत्र शत्र प्रत्ययाह कर्त्र अर्थकह अस्ति, कर्त्र अर्थकह अस्ति इत्यतह, अभिहिते कर्तरी प्रथमा एव भवति, कर्म नास्ति, अधिकरणम अनभिहितम इत्यतह, अनभिहिते अधिकरणे स इधानीम एतद्विचारणीयं। इत्र ग्रामह इति पदार्थव गमनक्रिःायां कर्म अस्ती निवासक्रिःायां अधिकरण कर्मत्व निवासक्रिःायां अधिकरण अस्ती। तत्र कर्मत्वं अभिहितमस्ति, के ना कृदंते ना अभिहितमस्ति, अधिकरनत्वं ना अभिहितम्त्वं, कर्मत्वं अधिकरनत्वं उभयमस्ति, कर्मत्वं अभिहितमस्ति, अधिकरने सप्तमी भवति, अता येव गते ग्रामे इत्यत्र सप्तमी विभक्ति ही दृष्य and it is the Adhikarana for Nivasa. Karma has already been expressed by the Kridantha. So, if there was nothing else, it would have been Pratipadikarthe Prathama, Mayagataha Gramaha. But, in addition, it has the property of Adhikarana Attva for a different Kriya. For the next Kriya which is living, this is Adhikarana. We have to express that property through the Saptami Vibhar. So, Pratipadikarthe Prathama is the last result when there are complicated sentences like this, where a single Padartha has multiple Karaka properties. We have to carefully analyze what has been expressed. Sarvada Smartavyam Vaakya Nirmane Amshadvayam Sarve Arthaha Pratipadaniyaa Sarvani Padani Subantani Tingantaniwa Bhaveyu. So, the Pratipadikarthe Prathama is only when there is nothing left to express. Right? For example, Balaha Atra Nivasakriyaya Karta Raha. Tath Kartritvam Atra Nivasat Iti Kridanthena Abhihitam. Khadana Kriyanirupitam Kartritvam Api. Khadanti Iti Kartari Tingantena Abhihitam. So, Bala is also a shared Karaka. It is Kartha for Nivasan and for Khadana. Both of them has been expressed. Right? By specific Pratyaya. So, we have Pratipadikartha Matre Prathama. For Grama, one Karaka was expressed, the other was not. So, that Vibhakti will be heard. Maya Gate Grame Nivasanthaha Balaha Jambu Uphalani Pratidinam Khadanti. Aha Ndvichakrikaya Vidyalayat Grihamagatya Bhagavantan Namaskritya Kate Uphavishan Matra Pakvam Shoupam Khadami. इदे हम अपिवाकियां दृष्टमेव. Khadana Kriya अस्ति. अहम कर्ता, पक्वहा सूपह कर्म. तत्र खादामी इती. कर्तरी तिंगंतमस्ति. अभिहिते कर्तरी प्रथमा अहम्म इती. पक्वहा सूपहा इती. अनभिहिते कर्मणी द्वितिया भवति. पक्वं सूपं Khadami. द्वितिया आगमनक्रिया. ग्रिहम आगत्य. सर्वदापी तिंगंतक्रिया प्रधानम भवति इत्यतह. आदो तिंगंतक्रिया द्रष्टव्या. तद नंतरम अन्याह क्रियाह. आगमनक्रिया अस्ति. अहम कर्ता, ग्रहम कर्मा, द्विचक्रिका करणम. विद्यालयह अपादानं चत्वारिकारकाणिसंति आगत्य इति भावेक्रदंतं क्त्वाल्यप् तुमुन केवलं क्रियामेव बोधयंति कीमपी न अभिहितं किन्तु अत्रकर्ता यता क्त्वा प्रत्ययस्य विशय उक्तम क्त्वाल्यप् तुमुन सरवत्रापी समानह कर्ता भवति आता हा तिंग अन्ते यत तिंगंत मस्ति तेनईव कर्ता अभिहिता हा प्रातिपरिकार्थ मात्रे प्रथम आता येव एकमेव अत्रकर्त्रपद मस्ति अनभिहिते कर्मनी द्वितीया भवती ग्रहम आगत्य, अनभिहिते करणे तृतीया भवती द्विचक्रिकया आगत्य, अनभिहिते अपादाने पंचमी अपिभवती विद्यालयात आगत्य, सर्वानि कारकाणी तत्त द्विभक्त्या बोध्यंते कर्तातु अभिहितत्वात प्रथमांतं भवतिय। नमस्कारक्रियायामपी अहंकर्ता भगवान कर्म तत्र नमस्कृत्य ल्यप इरमपी भावे कृदंतं समानहा कर्ता तिंगा अभिहिताह कर्मवाचकात द्वितिया भवति। उपवेशनक्रियायाम उपविशन इती कर्तरी कृदंतम अस्ति कर्त्रर्थम बोधयति कर्ता गथंचिर अभिहिताह भवति। कटे इती अधिकरणम अनभिहिताम इत्यताह सप्तमी भवति। अन्तिमाक्रिया अस्ति पाकक्रिया पाकक्रियायाम माता कर्त्री सूपह कर्म। पक्व इती कर्मणी कृदंतम अस्ति पक्व इती क्तप्रत्ययांतह शब्दह तत्र कर्मार्थकह प्रत्ययह अनभिहिते कर्तरी तृतिया भवति। अन्यत्र सर्वत्रापी कर्ता अभिहितम। इदम कर्तृत्वं केनापी नभिहितम। अत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत shared karaka, tatrakhi masti, pakakriya niropitam karmatvam masti, khadhana kriya niropitam karmatvam api masti, it is the object for both cooking and eating, it has two karmatvas to be represented, karma of pakakriya, karma of khadhana kriya, इदानी पक्व इत्यत्र पाकक्रिया निरूपितं कर्मत्वं क्तप्रत्ययन अभिहितं So one of those has already been represented किंतु खादनक्रिया निरूपितं कर्मत्वं अनभिहितं अस्ति खादामि इती कर्तरि प्रत्ययह इत्यतः खादनक्रिया निरूपितं कर्मत्वं तत्र अनभिहितं अस्ति अताहा अनभिहिते कर्मणि द्वितिया विभक्ति भवति So this gets dvithiya, even though the कर्मत्व related to पाकक्रिया has already been expressed कर्मत्व related to खादनक्रिया is not expressed अताहा कर्मनि द्वितिया भवति नतु प्राथिपदिकार्थे प्रत्हमा यत्र यत्र समानम कारकम त्योक्ते समानहा पदार्थहा कारकम भवति क्रिया द्वयस्या तत्र द्रष्टव्यं किम अभिहितं किम अनभिहितं the structure of samskrita is such that you will not have a case where you will need a vibhakti to express two karakas on the same object that is impossible something will be expressed and only one will be left over which can be expressed by the vibhakti so i can understand the natural question is what if both have been anabhihita then that sentence structure is wrong you cannot make such a sentence sarvadapi ante vibhaktya ekam eva karakatvam uchyate natu bahu if there are multiple properties we need multiple things to express karmatvadvayam asti chet ekam karmatvam khridante na uchyate aparam vibhaktya uchyate karmatvam adhikaranatvam asti chet ekam khridante na uchyate aparam vibhaktya uchyate sarvadapi tathai va vyavasthabhavati wherever there are shared karakas one of the properties will always be expressed by the properties will always be expressed by a pratyaya tathradhatoho pratyaya haa atayeva bahushu artheshu santhi ataha taihi pratyaya hi karakatvam uchyate ava shishtam kim iti avagantum asmaabhihi evam vicharaha kartum shakyate evam eva yada yada yadakkim api vaakhyam pasyanti grantheshuva swara chetamba evam chintaya maha chet tatra prayojana dvayam siddhati ekam vivakshaya haa avagamanam samyak bhavati the moment we understand these especially in kridantas the difference between kartari kridanta bhava bhave or karmani kridanta and bhavarthaka kridanta if we are able to understand it correctly then only we will understand the vivakshya more importantly we will be able to construct sentences with the proper vibhakti tathra yatra yatra vaakhye vibhakti došah bhavanti idameva karanam etat sarvom api vichintya vaakhyam nirmatavyam iti na kinto asmaabhihi kutra došah kriyate bahudha iti yadivayam jani maha tarhi tadrhi tadrisham došam nivariya tath sthane ya vibhakti hii prayoktavya prathamava dviti yava tath samyak upayokhtum shakhyate asmaabhihi agrimaha pathaha atra abhidhanam iti tadvishaye antimaha tadrvayam annyaihi etavata samanya vaakhyarachayayam kartuhu karmanaha abhidhanam katham tingpratyayena kridpratyayena vaakriyate tadadharena annyavibhakti nirnaya haa katham iti jnatham this is the most common case because in most of the sentences we use 90% of our sentences are where either the karta or karma is being expressed by the pratyaya ting or krith tadadharena vibhakti parivartanam kartuhu karmanaha eva bhavati annyesam karakanaam samanyataha tathadvibhaktihi eva bhavati samanya vaakheshu kintu visheshaprayogaha santhi tadvishaye vayam agre agrimapathepashyamaha yenakshara samamnaya madhigamya maheshwarat kristam vyakaranam prokthantasmai paaninaya namaha vahakya karam vararujam harshakaram patanjalim paaninim sūtrakaranjaprana tosmimunitrayam natva sarasvatiandevim shuddhaan gumnyakarum yaham paaniniya praveshaya laghusiddhaanthakau mudheem notki kristam multi no